नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम jac Board weekly test के लिए class 12 के History पेपर के लिए एक मॉडल सेट देखने वाले हैं। इसके अंदर हम लोग कुल मिलाकर 16 vvi objective को देखेंगे, एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस को कवर करेंगे और एक क्वेश्चंस आपको weekly test पेपर में देखने को मिलेगा। इसे आप एक मॉडल सेट कह सकते हो क्योंकि इसके अंदर हम लोग 16 vvi objective को देखेंगे। ऐसा ही एक पेपर आपको एग्जाम पेपर में देखने को मिलेगा। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। ये हमारा सेट वन है और इसके बाद सेट टू भी आएगा। आप लोग बस इस चैनल में जुड़े रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है? मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है? ऑप्शन है यहाँ पर Alberuni, Marco Polo, Bernier, Ibn Battuta. तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दो, मार्को पोलो हो जाएगा। यूरोप में इटली के वेनिस नगर के यात्री मार्को पोलो को मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज कहा जाता है। इनका जो भ्रमण काल था बारह सौ बानवे तिरानवे में इनका भ्रमण काल था, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि भारतीय अध्ययन संबंधी बाधाओं का वर्णन किस विदेशी यात्री ने किया था? भारतीय अध्ययन संबंधी बाधाओं का वर्णन किस विदेशी यात्री ने किया था? ऑप्शन है यहाँ पर Alberuni, Ibn Battuta, Bernier, option D में है टैवनियर। तो इसका जो सही उत्तर होगा अलबरूनी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अलबरूनी मध्य एशिया के उज्बेकिस्तान स्थित ख्वारिज्म का निवासी था। उनका जो जन्म हुआ था चार दिसंबर, चार दिसंबर नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। अलबरूनी का जन्म हुआ था चार दिसंबर नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में। याद रखिएगा, अलबरूनी महमूद गजनी के साथ भारत आया था। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया था। याद रखिएगा नाम को महमूद गजनी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न संख्या तीन कि अलबरूनी ने किताब उल हिंद की रचना किस भाषा में की थी? ऑप्शन है अरबी, फारसी, उर्दू, संस्कृत। तो सही उत्तर होगा यहाँ पर अरबी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इब्न बतूता निवासी था, कहाँ का निवासी था? तो मोरक्को का। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा, यानी कि दो। अफ्रीका के प्रसिद्ध यात्री इब्न बतूता का जन्म जो है 24 जनवरी 1304 ईस्वी को हुआ था। याद रखिएगा 24 जनवरी 1304 ईस्वी को हुआ था। मोरक्को के तेंजियर नगर में हुआ था। कहाँ हुआ था? मोरक्को के तेंजियर नगर में। ये भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि विदेशी यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो ये मोरक्को से आया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो सही होगा।
नेक्स्ट है कि जैसे घोंसलों को पक्षी छोड़ता है उसी तरह किस यात्री ने यात्रा पर जाने हेतु अपने घर को छोड़ा था? ऑप्शन है अलबरूनी, मार्को पोलो, वर्नियर, इब्न बतूता। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार, जैसे घोंसलों को पक्षी छोड़ता है उसी तरह इब्न बतूता ने यात्रा जाने पर अपने घर को छोड़ दिया था। तो ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि भक्ति आंदोलन भारत के किस क्षेत्र में प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन सही यहाँ पर उत्तर, दक्षिण, पूर्व या पश्चिम। तो इसका जो सही उत्तर होगा दक्षिण भारत में हो जाएगा। दक्षिण भारत में प्रारंभिक भक्ति आंदोलन का उदय तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक के कुछ भागों में हुआ था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि शंकराचार्य का मत निम्न में से कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा अद्वैतवाद हो जाएगा, अद्वैतवाद ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, ठीक है। और हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है और हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि शैव धर्म के अनुयायी जाने जाते थे, शैव धर्म के अनुयायी जाने जाते थे अलवार, नायनार, रामानुज या शास्त्रीय। तो सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा नायनार हो जाएगा। नायनार महिला संत कराईकल शिव भक्त थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि अलवार कौन थे? अलवार, अलवार कौन थे? विष्णु के उपासक। अलवार कौन थे? विष्णु के उपासक। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। अलवार महिला संत अंडाल विष्णु भक्त थी। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर वीर शैव, वीर शैव लिंगायत आंदोलन का जनक कौन है? कबीर, गुरु नानक, बासवन्ना या कराईकल। तो सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा बासवन्ना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन यानी कि सी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि रामानंद किसके शिष्य थे? रामानंद किसके शिष्य थे? याद रखिएगा रामानंद जो है राघवानंद के शिष्य थे। यहाँ पर ऑप्शंस में नहीं है राघ जो है राघवानंद, तो यहाँ पर मैं लिखना चाहता हूँ राघवानंद, ठीक है, याद रखिएगा। रामानंद का जन्म का अगर बात करें, रामानंद का जन्म कब हुआ था? बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था, याद रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? गुरु नानक, चैतन्य महाप्रभु, रामानंद, कबीर। याद रखिएगा बंगाल के प्रसिद्ध संत, इनमें से सही उत्तर होगा चैतन्य महाप्रभु हो जाएगा। चैतन्य महाप्रभु कृष्ण के उपासक थे, कृष्ण के उपासक थे। इनका जन्म जो है बंगाल के नदिया जिले, नदिया जिले में हुआ था, नदिया जिले में हुआ था, ठीक है, नदिया, बंगाल के नदिया जिले में हुआ था। चैतन्य महाप्रभु का जन्म कब हुआ था? 18 फरवरी चौदह सौ छियासी को हुआ था। यहाँ पर पचासी दिया हुआ है, यहाँ पर छियासी होना चाहिए था। 18 फरवरी चौदह सौ छियासी को चैतन्य महाप्रभु का जन्म हुआ था।
डेट को याद रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? तो ये कृष्ण के, ठीक है। चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? तो श्री कृष्ण के उपासक थे। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। लास्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है कि कीर्तन को प्रारंभ करने वाले संत का क्या नाम था? कबीर, रामानुज, मीरा या चैतन्य महाप्रभु? तो इस क्वेश्चन का भी सही उत्तर हो जाएगा चैतन्य महाप्रभु हो जाएगा। कीर्तन को प्रारंभ करने वाले संत का नाम कौन, कौन है, संत का नाम क्या था? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा चैतन्य महाप्रभु। तो ये था क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री के 16 vvi objective. वीडियो को कैसा लगा कमेंट्स जरूर कीजिए। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए और आगे के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।